हाई गाइस, मेरा नाम है भरत जेटवाली, यह मेरा यूट्यूब पर पहला यूट्यूब है, तो सबसे पहले मैं अपने बार में बता देए, कि मेरा नाम है भरत, और पायर प्रोफेशन, मैं मेकैनिकल एमिय हूँ, मैं जैफूट कर रहने वाला हूँ, यूट्यूब पर मैं अपना पहला वीडियो डाल रहा हूँ, इन वीडियो में जो भी हम डालों होगी, उनमें मोटिवेशन स्टोरी होगी, जो आप लोगों को अपनी लाइप के बार ही मो जिंगल बाल, जिंगल बाल, जिंगल ओल ओल लगान वाले बाबा, आप क्रिकेट रिकेट कैसा चल रहा है, बुढ़े हो गयो, तो आप भोगा लगान का बाबा, अवरा सांदा ग्लोसु में, मैं तुम्हारी विश्पूरी करने आया हूँ, मतलब मैं कुछ भी मांग सता हो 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 मैठा, सची में कुछ भी मांग सकता हूं, हो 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 भाभा हो, सांदा काय पाई जे तुमाला, उत्रा सार कुन रखते हेक लिए जए जबहा दुचा आई ची, सांदा काय जे तुमाला, बोल ला क्या चाहिए हो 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 iPhone 7, 256 GB, matte black, और एक Mercedes E-Class दिला दो, बस और कुछ ने, अबे मेरा दाम Santa Claus है, Santa Ampani नहीं है, खुछ रियलिस्टिक मांग, अच्छा ठीक है, प्लीज मेरा इंजिनेरिंग पास करा दो, प्लीज, आले, iPhone 7, matte black, 256 GB, Mercedes E-Class की चाबी नीचे खड़िया लेकर जा, यहले, मेरी दाड़ी यहले, मेरी टोपी भी रख, लेकर अगर इंजिनेरिंग पास करने को मांगा है, कहांद मार दूँगा, उपी बिना देल के, अब इसको क्या हो गया, अरे, Santa Claus भी इंजिनेरी था, एक मिनिट, तू को ले, मैं आपका वच्में साभ, अच्छा, मैं भी इंजिनेर हूँ, आशिश चंचलानी एक यूट्यूब वाइनर है, जो कि यूट्यूब पे एक चैनल अशिश चंचलानी वाइन से, उसपे अपने वीडियो ज़ालते हैं, कॉमेडी, डविंग, एक। इसके, तो कैसे उनको ये आइडिया आया, और कैसे, एक एक मिनट के वीडियो डालने से तो आये देखते हैं क्या है उसकी जाई तो सबसे पहले सवाल यह होता है आशिश को आईडिया आया कैसे कि उनको एक वाइनर स्टार्ड वाइन्स का पीच स्टार्ट रूना जाए तो यह एक उनको आईडिया आया कि उनने बच्टाम से ही एक्टिंग को लेकर बहुत जाता कि वह एक्टर बनना चाहते हैं क्योंकि उनके पीचा जी थीटर और फिल्म इंडर्स्टी से जूड़े तो उन्होंने कई मूवीज देखी हैं कई थीटर्स देखे हैं इसमें हीरो आते ही क्लैपिंग होती है तो उनको एक फेम का और एक्टिंग का नशा जड़े तो दीरे दीरे जैसे वो बड़े होते रहे तो 10th standard में आते हैं उन्होंने अपने पिता जी को कह दिया कि I want to become an actor तो उनके पिता ने कहा बेटो जो बनना है मानों अपन इस फिल्ड से हैं पर इसमें struggle बहुत है जैसा कि हम जानते हैं तो इससे पहले कि तुम कित करो तो तुमें अपन इस्टडीश मिलना गया ट्रस्ट ने साइंस चूज करी और फिर वो इंजिनेरिंग में आ गया इंजिनेरिंग में अनों सेविल ब्राज है तो तो अशिस जैसे ही फर्स्ट येर में आया तो उनके बैक लग लग गया इस्ट्यर के बाद जिससे वो बहुत टोट गए तो उ अपना जो चाहते हैं करना अप्टी वो उसमें पीछे रह गया तो फिर उन्होंने क्या किया जो एक मौका आया सेकेंड ये इसमें उनकी पूरी लाइफ चेंज कर दी तो क्या हुआ उन्होंने सेकेंड डिल में कॉलेज कमिटी जोइन कर ली जिसमें वो कॉलेज के जो कि डैट मुझसे अब नहीं हो रहा मैं एक्टिंग के लिए ही बनाए तो उनके पिता जिनी का बेटा कर लो एक्टिंग भी कर लो और देख लो तो फिर दीरे-दीरे उन्होंने यूट्यूब पे पेज बनाया जिसमें वो अपने जो भी एक्टिंग का पीड़ा है वो भार तो वह एक मिनट का वीडियो बनाते है जैसे कि आप लोगों ने भी देखा ही होगा तो वह उसमें डाविए तो धीरे-दीरे-दीरे वह अपने यूट्यूब के वीडियो बनाते गए फस्ट वीडियो में एक दोद वीडियो में उनको बिल्कूल भी रेस्पांस नहीं आय एंड में बना दे बनाते एक टाइम ऐसा आया कि इसी कमेंट में उनकी वीवर्स ने एक मैसेज गजया जिसमें एक लडिकी का पाव फ्रेक्चर है और वह आशिश के वीडियो देख लिए तो आशिश को उससे बहुत अच्छी प्रेंग ना मिली और उन्होंने अब जो वा अब रेगुलरली हर दिन ये हर दूसरी दिन एक वीडियो पोश्ट कर रहे थे हैं अपने यूजर्स के लिए आशिश चंचिन्वानी की फैनफोले इंपोले बहुत जाता हैं अपने ग्रूप्स में और जो भी उनके वीवर्स हैं उनके 20-30,000 फॉलोवर्स हैं इस्टर्रा पेज़ोक, CTC अब यहीं नहीं कि आशिश अगर अपने मन की कर रहे हैं तो कुछ अर्णिंग नहीं कर रहे हैं यूट्यूब से उनके बहुत अच्छी अर्णिंग हो रही है सुशल ब्लेट वेबसाइट है उसके अकॉर्डिंग अगर यूट्यूब के इनके व्यूज के अकॉर्डिंग उनकी सैलरी देखी जाए यह आँकी अर्णिंग देखी जाए तो उनकी अर्णिंग उनकी अर्णिंग 478 डॉलर टू तो यह तो बहुत अच्छी बात है जब आपका टैलेंट ही आपको कमा के दे रहा है बहुत लोग हैं इंडिया में दो सिर्फ अपनी लाइफ कीसर हैं जॉब कर रहे हैं और अपने टैलेंट का मिस कर रहे हैं एक मैसेज उन लोगों के लिए कि आशिश चंचलानी उन लोगों के लिए मिसाल है जो को अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं जो अपने ड्रेम पूरे देनना चाहते हैं पर सोचते हैं अगर मैं एक्टर बनूँ तो ऐसे लेवल पर बनूँ कि डाइक ठीटर टीवी सीरीट या फिल्म में ही करूँ तो ऐसे जरूरी नहीं है आप सोशल ब्लैटफॉर्म को अपना बेस बना दीजिए अच्छा लगा तू लाइक करें शेर करें